नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं पंडित नरेंद्रुपाध्या लाइव हिंदुस्तान की जोतिशे कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले हम लोग 2 जून 2024 की ग्रह स्थिति देखते हैं बिशब राशी में सुरी बुद्ध शुक्र गुरू मेश राशी में मंगल स्वग्रहिद केतु कन्या राशी में शनी कुम्भ राशी में और चंद्रमा राहु का ग्रहण योग मीर राशी के बचल देखते हैं मेश राशी मन परिशान रहेगा, खर्च के अधिक्ता रहेगी, सरदर्द नेत्र पीड़ा अग्यात्मय सताएगा, बाकि स्वास्त प्रेम ब्यापार सब कुछ बहुत अच्छा हो चुका है, अब तो आप बहुत अच्छी इस्तती में आ गया है, काली बस्तु का दान करें, प्रिश्यव राशी, आयन में उतार चड़ाव बना रहेगा, मन परिशान रहेगा, स्वास्त ठीक ठाक प्रेम संतान मध्यां ब्यापार अच्छी, लाल बस्तु का दान करें, मेथोन राशी, ब्यापारीक उतार चड़ाव बना रहेगा, स्वास्त फोड़ा मध्यां प्रे कार्यों में बिग्न बाधा आएगी स्वास्त मध्यम रहेगा प्रेम संतान सुधर चुका है और व्यापार भी लगभग ठीक रहेगा लाल बस्तु पास रखे सेंगराश परिस्तितिया प्रतिकून है चोट्य प्रिट लग सकता है किसी परिशानी यह पढ़ सकते स्वास्त परिशानी में आ सकता है प्रेम संतान भी मध्यम व्यापार मध्यम रहेगा नौकरी चक्री में परिशानी के सामना करना पड़ेगा पीली बस्तु का दान तुला रश शत्रु नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन जीत आपकी हो जाएगी पैरों में चूर्चे ध्यान दे प्रेम में तूतु में से बचे स्वास्त प्रेम व्यापार मध्यम दिख रहा है काली बस्तु का दान धनुराशी घरलू सुख बाधित रहेगा घर में नाकारात्म कुर्जय का संचार होगा स्वास्त मध्यम प्रेम संतान सुधर चुका है व्यापार भी सुधर लाल वस्तु पास मकाराश के इस्थिति थोड़ी नाकरात्मक दिख रही है अपनों के स्वास्त को ले करके मन परिशान देगा वागी व्यापार मध्यम प्रेम संतान के इस्थिति अच्छी है काली वस्तु करा ना कुम्हराश के प्रयोग से बचे और कुटुम्बो में मेश मत करें स्वास वास प्रेम व्यापार मध्यम दिख रहा है हारी वस्तु पाहस रहे हैं में दाठश कि नाकारात्मक पुर्जा का संचार होगा बच्चों के सिहत में प्रॉब्लम, प्रेम में तू तू में में, स्वास्त मध्यां, व्यापार लगभग ठीक रहेगा, काली बस तू का दान करें, नौसकर.